अब अगे कैसे हमें CMM मशीन अउन करनी है तो सबसे पहले जाएंगे हम बैक साइड यहां पे जो एर प्रेशर था सबसे पहले इसको ओपन करेंगे वाल्ब को ओपन जो यह एरो है इसके पैरलर रखेंगे उसके बाद एर ड्राइर अन करेंगे यह एर ड्राइर अन हो गया इसके बाद वापस आएंगे यहां जो सुचेस हैं इसको ओन करेंगे जो एक्स्टेंशन है उसके लगाऊँ आए इसके बाद एमर्जन से रिलीज करेंगे इसके बाद हम मेंस्विच जो है इसका कंट्रोलर का यह मेंस्विच है इसको टॉप बट्स डाइरेक्शन में करके अन हो गया उसके बाद जाके जॉइस्टिक में जो भी एमर्जनसी दी हो रिलीस कर लेंगे इसके बाद जो है कंट्रॉल अन करेंगे ये ग्रीन लाइट जल गई ये ड्राइब सान कर लेंगे ये ड्राइब सान होगी ड्राइब सान के बाद ये सिप्व्यू अन करेंगे इस्टम अन हो रहा है ये इस्टार्ट पता नहीं चलता है ये बता रहा है कि हमें कंट्रॉल अट और डिलीट को एक साथ प्रेस करना जैसे ये करेंगे एड्मिन्स्ट्रेटर आए जाएगा यहां पर पास्टोड डालेंगे ये जब पास्टोड डालेंगे तो उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे ये मॉनिटर ऐसा है हमारे पास पीची को लेगा इसके बाद इसके बाद हम जाएंगे कैलिप्स और साफ्ट्वियर में ये वेलकम जहां पर लिखा है ये जाइस का कैलिप्स और साफ्ट्वियर अन हो गया यहां पर अभी ये पास्टोड मांगे यहां पर पास्टोड डालेंगे ओके ये साफ्ट्वियर अन हो गया अभी यहां पर पूश रहा है कि प्लीज मूव दस एम एम तो एक कीलियर पोजिशन्स मतलब यह अपनी होम पोजिशन्स पर जाने के लिए पूश रहा है किसी एम एम को आप होम पोजिशन्स पर रखेंगे उससे पहले आपको हमेशा यह एक्स वाई और जड़ की पोजिशन्स जरूर देख लेनी है यह हमेशा ऐसे एक्स में प्लस 30 होना चाहिए करने के बाद जॉइस्टिक से लकल का स्पीड को अन करेंगे और उससे आप से हमारी सीम एम मूव होई यह अपने होम पोजिशन्स पर जाते ही आप देख सकते हैं जो हमने कहा था कि क्यों एक्स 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 एट प्रोब को लोड करना होगा है कोई और प्रोब होगी तो वह हीट हो सकती है वेखर कोई लेंथ ही प्रोब है यह यह रिजन था जो प्लोजिंग वीडियो आपस में क्यों एक्स एक्स हेट को अमलोड करते हैं यह सॉप्वेयर ओपन हो गया यह ऐसा अपने पास सॉप्वेयर ओपन होगा उसके बाद आप क्रियेट न्यू मेजरमेंट प्लान में जाएंगे और जो भी जैसे प्रोग्राम आपको चलाने हैं जिस भी ऑपरेशन के जिस भी लाइन के उसके साफ से आप हमना स्टार्ट करेंगे तो यह ता कि कैसे हमें पूरी स्यम मशिन आउन करने हैं